एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं जीएमआर एयरपोर्ट्स इंफ्रा की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो जीएमआर एयरपोर्ट इंफ्रा में आप देखोगे यहाँ पे आज एक अच्छा मूव देखने को मिला है, वॉल्यूम अपसर्ज था और साथ ही साथ डबल बॉटम का एक अच्छा खासा नीचे की दिशा में फॉर्मेशन बनती हुई नजर आ रही है। यहाँ पे आप देखें वो जो डबल बॉटम बन रहा है वो कुछ ऐसा सा है, ये नीचे आए फिर ऊपर गया यहाँ पे, फिर नीचे आए और फिर यहाँ सपोर्ट लेके स्टॉक बाउंस बैक किया। अब ज़रूरी नहीं है कि डबल बॉटम आपका जो हमेशा बने वो कुछ ऐसा बने, यहाँ पे दो ट्रेंड लाइन के बीच में कुछ इस तरह से डबल बॉटम आपका ऐसा भी बन सकता है डायगोनली ऊपर के फेज में, अगर ऐसा बन रहा है तो भी काम करते हुए नजर आ सकता है। तो ये दोनों ही मानने जाते हैं। तो यहाँ पे अपनी एक अच्छी रिकवरी भी देखने को मिल रही है इसमें, और अगर ये बनते हुए नजर आ ही रहा है तो ऑलरेडी आप देखें तो एक दो दिन में अपन को 86 87 के लेवल भी जल्दी ही देखने को मिलेंगे। अब ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि 87, 86, 87 लेवल कुछ यहाँ कहीं अपने आएंगे इन लेवल्स के पास, तो यहाँ पे फिर ये कंफर्म्ड हो जाएगा कि इन लेवल को सस्टेन करके जैसे ही स्टॉक ऊपर की दिशा निक-, निकलेगा तो एक तेजी देखने को मिलेगी। यहाँ तक थोड़ा स्टॉक हमेशा स्लो होता है जब भी डबल बॉटम की फॉर्मेशन बनती है, तो ये हाफ ऑफ द जर्नी के लिए स्लो रहेगा, बट फिर यहाँ पे जैसे ये मोमेंटम सस्टेन करता है स्टॉक में तेजी अपने आप देखने को मिलेगी, एक अच्छा वॉल्यूम स्पर्ट भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे फॉर्मेशन आपको समझ आ गई क्या कैसा मूव रहता है। अब आज जो हर्डल देखने को मिला वेल अपन को वो यहाँ कहीं अपना रहा 85.65, तो वो अपनी जगह है, ठीक है, वॉल्यूम भी अच्छा था स्टॉक में, और ऊपर की दिशा में अपना यहाँ से 82 से एक अच्छी खासा बाय मूव भी देखने को मिला, तो वो भी अपना सही रहा। वेल ऊपर की दिशा के लिए पहला टारगेट तो मैंने आपको बता ही दिया 86.85। फर्दर इन द लाइन अगर स्टॉक फिर से अच्छी तेजी पकड़ता है तो अपना नेक्स्ट टारगेट जाएगा 89.75, और 89.75 के बाद next target in the line will be somewhere here at around 91.80 और 92 के आसपास। और ऐसे ही ऐसे करके जो अच्छा हर्डल आपको स्ट्रॉन्ग हर्डल देखने को मिलेगा वो रहेगा 94.15 पे। वेल हालांकि ये हर्डल यही नहीं रुक जाएगा कि यहाँ से रिवर्सल आ गया, नहीं ऐसा नहीं है। अगर वॉल्यूम अच्छा रहता है, स्टेबलाइज रहता है और ये जिस हिसाब से पैटर्न कंप्लीट हो रहा है तो ऊपर की दिशा में जो फाइनल टारगेट अपने रहने वाले हैं वो 105 के आसपास आएंगे। और वो मैं 105 क्यों बोल रहा हूँ कि 105 के आसपास आपको टारगेट दिख सकते हैं, वो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि स्टॉक में अगर यहाँ से ट्रेंड लाइन को कैप्चर करें तो इस ट्रेंड लाइन ने यहाँ रेजिस्टेंस क्रिएट करी थी और यहीं से ट्रेंड लाइन बिल्ट हुई थी। यहाँ भी सब सॉरी रेजिस्टेंस बनाया, इन दो लेवल पर ऑलरेडी रेजिस्टेंस बना चुकी है ट्रेंड लाइन, तो यहाँ से हर बार फॉल आया जैसे ट्रेंड लाइन के करीब गया। This is the why I am telling कि यहाँ पे नीचे स्टॉक में सपोर्ट बनता है, हर बार नीचे जब जाते हैं तो यहीं से बाउंस बैक देखने को मिलता है, और इन लेवल्स पे जैसे बाउंस बैक होता है तो स्टॉक ऊपर की दिशा निर्धारित कर लेता है। तो चैनल के अंदर फिलहाल स्टॉक में काफी बड़े टारगेट्स आना बाकी हैं, अभी तो स्टॉक की शुरुआत ही हुई है चैनल के अंदर। तो यहाँ से अगर आप आंक लें तो स्टॉक में भी 24% के आंकड़े आपको देखने को मिल सकते हैं, जो कि 105। अब मान लीजिए मेरी 105 के नहीं आ रहे आंकड़े, बट 100 तो आ ही सकते हैं यहाँ कहीं तक, 100 नहीं तो 99 साइकोलॉजिकल लेवल मान लीजिए 100 को, तो भी आपको 17% का मूव देखने को मिलेगा। तो इतना तो वेल कहीं ना कहीं आपको मिल ही जाएगा कि 99 तक तो टारगेट डेफिनेटली जा ही सकता है।
यहाँ कहीं हर्डल फेस करता है मान लीजिए, क्योंकि 100 साइकोलॉजिकल लेवल है, 105 वो लेवल आ जाता है साइकोलॉजिकल लेवल के बाद के सेलर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, उनका मूव और मोटिव यही रहता है कि स्टॉक को नीचे गिराया जाए ताकि ऊपर की दिशा निर्धारित ना हो सके। साइकोलॉजिकल लेवल पे हमेशा सेलिंग एक्टिविटी ज़्यादा देखने को मिलेगी, तो इसीलिए मान लीजिए 99, 98 तक तो डेफिनेटली अपने टारगेट जाएंगे, तो 17% अप मूव तो आपको देखने को मिल ही सकता है। तो कुछ ऐसे चलते हुए नजर आएगा ऊपर की दिशा में और ये अपने सारे रेजिस्टेंस एक्ट करते हुए नजर आएंगे। एंड अब बात आती है कि सपोर्ट कहाँ रहेंगे, तो सपोर्ट अपने कोई बड़े तो नहीं है, माइनर सपोर्ट ही काम करते हुए नजर आएंगे आपको स्टॉक में। तो पहला सपोर्ट आपको इन लेवल्स का देखने को मिलेगा, इन कैंडल्स का जो लो है, ये सारी कैंडल्स पे यहाँ पे आप देखें तो इन लेवल कैंडल्स का जो लो है वो अपना सपोर्ट, यहाँ पे सपोर्ट बनेगा एज एन 83.95 के अराउंड समवेयर। फर्दर अगर स्टॉक में थोड़ा सा ड्रॉप डाउन देखने को मिलेगा तो 82.7, 82.65 के आसपास यहाँ कहीं पे नेक्स्ट सपोर्ट होगा इन द लाइन। तो ये कुछ सपोर्ट अपने रहेंगे दो। वेल सिंपल हैगा, एक चीज़ आप नोट कर लीजिए हमेशा के लिए कि नेक्स्ट आज कैंडल का जो हाई और रहेगा, हाई और लो रहेगा वो नेक्स्ट डे के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का एक डेफिनेटली करते हुए नजर आएगा। अगर माइनर या मूव हैगा स्टॉक में, ठीक ठाक वॉल्यूम है, तो आज की जो कैंडल का अगर अच्छा मूव आया तो वो हाई और लो का आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस नेक्स्ट डे काम करते हुए नजर आएगा। तो इस चीज़ को हमेशा नोट करके रखा करिए, ऐसे आपको इसी से ही अंदाजे लग जाएंगे कि फॉल किस लेवल से आ रहा है। आज का अगर लो ब्रेक होता है तो कल अपने आप फॉल बनने लगेगा, और आज का हाई ब्रेक होता है तो एक अच्छा मूव देखने को मिलेगा। कुछ ऐसे मूव अपने आप को कैप्चर करने में आसानी रहती है। तो होपफुली यहाँ मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.